हालो हाई यस पुलिये और सब मैंने आपसे कल एक लैप्टॉप पर्जेस किया था तो मेरे लैप्टॉप में अब MS Office ओपन नहीं हो रहा है ओके मैंने कल और एक सॉप्टॉर आपके लैप्टॉप में इंस्टॉल किया था रिमोट डेक्स्ट करके उसे ओपन कीजिए ओके अभी उसमें आपको एक नंबर दिखाई दे रहा होगा वो नंबर मुझे बताईए ओके 372 ओके 457 139 ओके मैंने आपको एक रिक्वेस्ट शेयर किया है एक्सेप्ट कीजिए ओके सर लेकिन मुझे रिक्वेस्ट आई नहीं है ओके मैं एक बार फिर करता हूँ अभी चेक कीजिए सर अभी भी मुझे रिक्वेस्ट नहीं आई है ठीक है मैं एक बार और रिक्वेस्ट शेयर करता हूँ हाँ चेक कीजिए मैंने रिक्वेस्ट पिर से शेयर किया अरे संद मुझे रिक्वेस्ट आई ही नहीं है अभी भी ओके तो दोस्तो आप भी किसी के online remote desktop लेके help करना चाहते हो और आप वही remote desktop software यूज़ करें जो ये लोग यूज़ करें और बार बार आप request बेज रहे हो सामने हो लेको लेकिन request नहीं मिल रही वो भी परेशन आप भी परेशन तो मैं आपको कहूंगा कि आपको remote desktop software बदलना चाहिए जियां दोस्तों मैंने कल पर सो एक remote desktop software ट्राय किया जो की कापी interesting है जिससे high quality वाला image transfer होता है बेसिकली जब आप remotely access करते हैं किसी का PC तो high quality resolution वाला interface आपको मिलता है साथी में ये remote desktop software है उसका नाम है बेसिकली अभी का remote desktop software वो आप android phone के साथ भी connect कर सकते हैं मतलब या पर कोई PC to PC भी आप connect कर सकते साथ में PC to android phone भी आप connect कर सकते हैं या android phone to android phone भी आप connect कर सकते हैं अगर जानने में इंट्रेश्ट तो वडियो एंड तक देखीगा सीधी बात नोग पपास चलिए यह वडियो शुरू करते हैं खास तो दोस्तों इंट्रो पार्ट में जो software मैंने बताया आपको उसे डाउनलोड इंस्टॉल करना बहुत सिंपल स्टेप है डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी अभी क्लिक कीजिए उसके उपर और क्लिक करते हैं आपके सामनी इंट्रफेस आएगा जहां पर आपको दिखा आपको यहाँ पर और इनका बेसिक वरजन लाइफ टाइम के लिए फ्री है और थर्टी देज के लिए यहाँ पर प्रो ट्रायल इंक्लूडेड है फिलाल आप डाउनलोड फॉर विंडोस बटन पर क्लिक कीजिए यहाँ पर डाउनलोड फाइल हो जाएगी उसके बाद इस इस तरह का इंटरफेस दिखाए देगा जिसमें आपको दिखाए दे रहा है अभी का remote software में आभी का ID आपको दिखाए दे रहा है पासवर्ड यहाँ पर आपको दिखाए दे रहा है और साथ ही में यहाँ पर remote session भी दिखाए दे रहा है मतलब आप जिस particular PC को एक्सेस करना च कर सकते हैं, तो मैं आपको सारी चीज़े दिखा दूंगा, step by step, एक computer पहले एकसेस करके देख लेते हैं, मतलब यहाँ पर मेरे पास एक laptop मैंने रखा है, साथ में दिखाने के लिए, उसका यहाँ पर इसका ID में यहाँ पर करता हूँ, इसका ID करने के बाद क्या-क्या options आपको मिलते हैं, मतलब अगर आप उसका remote एकसेस करते हो, यहाँ पर ढहले सारे options भी मिलते हैं, ढहले सारे features इसके इंट्रेस्टिंग मैं आपको एक फीचर सम्झाऊंगा जो कि बाकी सॉफ्टर में जाता तर अवैलेबल नहीं रहते हो वीचर तो सबसे पहले आईडी डाल देते हैं मैंने यहाँ पे एक लैप्टॉप भी रखा है जिसका मैं आईडी यहाँ पे आड करो दूसरे एक डिवा पासवर्ड रखा है साथ में तो लैप्टॉप में यहाँ पे आप देख सकते हैं पासवर्ड आ चुका है मैं इस पासवर्ड को थोड़ सो कॉम्प्लिकेटर लग रहा है 65 KGBS मैं चाहता हूँ मतलब AZ पासवर्ड देना चाहता हो एकदम तो आप यहाँ पे कस्टम पासवर हो गया यहाँ पे पूरे नमबर और टेक यह मिलके और मैं इस पासवर्ड को अभी एंटर करना चाहता हूँ बिसिकली यह पासवर्ड मैं यहाँ पे कन्फर्म कर देता हूँ अभी मैं सेम पासवर्ड यह तो मैंने लैप्टॉप के चेंज किया जो दूसरा डिवाइस है मे आपने प्रोपर आउड ि इंटर किया है अपने प्रोपर पासवर्ड इंटर किया है Connect हो गया Connect होने के बाद आप देख सकते है मेरा जो देयेक्टॉप यहाँ पर मैं laptop का desktop में यह je जो है, minimize कर दें, आप देख सकते हैं, यह laptop का screen आ चुका है, मेरा जो side में laptop है, मैं laptop भी दिखा रहा हूँ, आपको यह पर laptop की screen जो exactly दिखा रहे हैं, मैं यह पर कहीं पर पी क्लिक करूँगा, suppose मैं यह पर कोई भी file open कर लेता हो, browser open कर लेता हो, you can see, मैंने browser open किया, you can see, right, access कर पा रहे हो, दो नो, मतलब जो laptop पे basically है, वो अपने desktop यह आप असानी से access कर पाते हो, सारी file सब कुछ access कर सकते हो, यह तो easily दिखाए देरे हैं आपको, और यह पर screen का जो resolution आपको दिखाए देरे हैं, वो बहुत quality resolution आपको मिलता है, जैसे यहाँ पर आप देखोगी, तो quality options भी उन्होंने दिया है, HD 5 Mbps quality आपको smooth चाहिए, आपको ultra HD चाहिए, 10 Mbps तो वो भी आप ले सकते हैं, आपको customize चाहिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यह quality option उन्होंने दिया है, इससे क्या होगा कि जो आपने screen access की है, जिसका भी remotely, तो उसका screen आपको यहाँ पर द बड़ा भी हो चुका है, क्योंकि resolution चेंज किया, और अगर आप laptop पे जाकर देखोगे, यहाँ पर laptop पे as it is, resolution चेंज हो गया, right, so resolution में चाहिए, यहाँ पर फिर मैं ऐसे default कर देता हूँ, दुपारा default किया, तो यहाँ पर fix आचुका है, full screen यहाँ पर आ गया, okay, यहाँ पर icons क size से पता चल रहा है आपको, even color, frame rate, device, ऐसे धेर सारे options यहाँ पर दिये है, आप frame rate चेंज करना चाहते है, 30 fps की, 15 fps रखना चाहते है, यह 60 वो भी आप कर सकते है, device में यहाँ पर gamepad डिवाइस वगरा connected तो वो भी आप यहाँ से access कर सकते है, physical या virtual monitor यहाँ पर दिखा सकते है, यहाँ पर auto scaling option है, original ratio के साथ आप रखोगे तो यह बहुत बड़ा हो जाएगा, क्योंकि laptop का ज्यादा actually ratio है, वो ratio 3200 pixels के असपास है, और यह है desktop का जो की 1900, पतलब 1080p के असपास ही है, basically, so यहाँ पर मैं auto scaling कर देता हूँ इसको, उसके display के अलावा यहाँ पर shortcut access करने के लिए है control delete access करना है, तो आप यहाँ पर click कीजिए, उस laptop पर controller delete हो जाएगा, right, उससे क्या होता है, आपको पता ही है, controller delete phrase करने से, directly task manager आजाता है, तो वो अगर आप यहाँ से access करना जाते है, lock करना जाते है, laptop को logout करना चाते है, restart करना जाते, shutdown, file explorer open करना चाते है, तो यह सारी रिमोट ली, chat करना है, मैं यहाँ पर hello लिखूंगा, तो laptop devices पर hello चला जाएगा, इस तरह से, so chatting, it is as a possible, okay, देखो laptop devices पर chat आ गया, तो यहाँ पर एक option दिया है, turn on privacy mode, मैं इस पर click करता हूँ, और click करने के बाद सामने आप पास, मतलब जो मेरा second device से उसको pop-up जाएगा, अग उसने इसे accept कर ले, तो उसकी screen पे कुछ नहीं दिखाए देगा, वो देखी नहीं पाएगा कुछ, और हम सब कुछ यहाँ पर operate कर पाएंगे, मतलब आपने remote वाले particular person को बोलाए, कि ठीक है, मैं enable कर रहा हूँ, इस accept कर रहा हूँ, कि मुझे screen पे कुछ नहीं दिखा तो भी चलेगा, और directly वो आपकी system को यहाँ पे access कर सकता है, यह privacy mode है, मतलब remotely जब आप कुछ यहाँ पे ले रहे हो, आपके system के साथ कुछ कर रहे हो remotely, तो उस particular जिसका remotely आपने लिया है, उसको कुछ पता नहीं चलेगा, अब यह खब जरूरी हो सकता है, simple से example है, आप एक hardware administrator हो, एक system के administrator हो, basically, आप जो setting कर रहे हो, वो देखना पाए, तो इसलिए यह privacy mode काफी interesting है, next यहाँ पे turn on voice synchronization भी दिया है, इसके लिए आपको एक plugin इंस्टॉल करना पड़ता है, जो remotely access किया हो device, उस पे, right, copy plugin, download link, यहाँ से आप download कर सकते हैं, और वो particular link से आप यहाँ पे एक plugin start screen recording, यहाँ पे screen recording भी कर सकते हैं, यहाँ पे कुछ chapter उसे पढ़ा रहे हो, suppose, उसका screen recording, पुरा-पुरा video recording यहाँ पे start हो जाएगा, आप जो click करोगे, actions करोगे, वो पुरा-पुरा यहाँ पे record होते जाएगा, remember, and stop button पे click कीजिए, stop हो जाएगा, open folder पे click करते हैं, आप recording भी आपके पास store हो चुका है, got it, so, इस तरह से आप यहाँ पे recording भी कर सकते हैं, उसके अलावा यहाँ पे turn on mouse lock, अगर मैं इसे mouse lock को click कर देता हूँ, right, यहाँ पे mouse lock escape, मतलब mouse lock हटाने के लिए यहाँ पी दिखाए दे रहा है, shift, alt, L, press करो, okay, so, यहाँ पे मैंने क्या कर चलो, ठीक है, notice दे उसने, अब mouse lock हुआ मतलब क्या हो, आपका mouse जो है न, screen से बाहर नहीं जाएगा, बाहर जाएगा है नहीं, screen से, ऊपर जाएगा नहीं, नीचे जाएगा नहीं, mouse lock होगा पूरा, look at there, यह कब जरूरी पढ़ता है, जब आप चाहते कि आप रिमोटली system पे अब इसे access करें, हमारा इसे access करें, ऐसी गलती आप से हो रही है, तो यहाप यह turn on mouse जो है, यह all option जो उपर दिख रहा है, अब इसे कैसे अटाएंगे, shift, alt और L प्रेस कीजिए, then यह बंद हो जाएगा, mouse उपर जाएगा, अब देखिए, इसको turn on किया, okay, उसके बाद mouse उप पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा, तो हमारा पासवर्ड था अभी का 123, मैंने इंटर किया, and you can easily transfer file, right, desktop से एक file, suppose यहाप यहापको दिख रहा है, all questions, यह मुझे यहापे desktop पे रखनी, तो इधर भी desktop open करो, यहापे यहापे, send button, तो all questions is desktop पे आचुके, यह देखे, नीचे भी करना चाते हैं, तो full screen भी कर सकते हैं, तो ऐसे धेर सारे features यहापे दिये हैं, कि जिससे आप remotely पीसे access कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, इतने देर तक मैं access कर रहा हूँ, और यह काफी quality वाला screen हमें दिखाए दे रहा है, यहापे बिलकुल blur नहीं हो रहा है, lag नहीं हो रह सकते हैं, तो यह रहा, basically किस तरह से हम यहापे एक PC laptop access कर सकते हैं, तो मैं इसे फिलाल end कर देता हूँ, end मैंने कर दिया है, तो अब आपने देखा कि एक system से दूसरा system कैसे access होता है, अब आपको मैं दिखाऊंगा कि एक system से, basically computer से हम android phone कैसे access करेंगे, इसके लिए करना क्या ह इसके लिए simple steps आपको follow करने हैं, आपके android phone में यह software डाल देना है, वही software जो जिसके हम बात कर रहे हैं, अभी का, right, आप play store पे जाकर अभी का सर्च कर सकते हैं, और यहाप इसे download कर लीजिए, जैसे आप इसे download करोगे, download होने के बाद open button पे click कीजिए, open करते ही, यहापे agree and continue क कीजिए और आपके email ID से यहापे sign in कीजिए, तो यहापे ID password से आप sign in कर लो, उसके बाद यहापे device ID आपको enter करना है, please enter device ID, अगर आपको रिमोटली device access करना है तो उसको, मतलब मैं चाहता हूँ कि मेरे mobile से, यह जो mobile है, mobile से मैं directly access करूँ यहापे computer, तो मैं आपे computer का ID डाल द होगा, mobile से मैं remotely access करना चाहता हूँ, तो वो भी possible है, मैं यहापे computer का ID डाल रहा हूँ, जैसे 232-688-723, और connect बटन पे यहापे मैं click करूँगा, connect बटन पे यहापे connect हो चुका है, password भी पूछा जाएगा basically, connect बटन पे click करते ही, but यहापे क्या हो रहा है, same email ID से मैंने login किया ह तो मुझे password नहीं पूछा है, same email ID से login किया है, यहापे email ID basically, मैंने यहापे enter किया, अगर आप दूसरे email ID से यहापे sign in हो, तो आपको password पूछेगा, ID डालती ही, right, तो मेरा password नहीं पूछा, password एंटर करना पड़ेगा आपको, यहापे पूरा desktop आ चुका है, now I can see, कि यहापे आपको keyboard चाहिए, keyboard access करना है, तो यह देखे, keyboard भी नीचे options दिया है, उन्होंने, a lot more options are given here, mouse का options भी दिया है, mouse का click, left click, right click, नीचे देखे, left click और right click दोनों भी दिया है, जैसे आप mouse country यहापे लाओगे, आपको लगता है कि आपको left click करना है, so left click पे button पे click की, यह देखे, right, and quality भी देख लीजे आप, चाहिए तो मैं इसे landscape में दिखाता हो, you can see the quality, guys, यह quality आपको बाकी software में मिलती नहीं है, so this is the difference, actually, इतनी बढ़िया quality मैंने कोई और software में नी देखी थी, उसके आला हो, यह आपको options भी दिये नीचे आपको, कि इसको landscape चाहिए, touch mode चाहिए, pointer mode चाहि सारी चीजे है, so you can use these options, right, इस तरह से access कर सकते हैं, दूसरा, अब यह तो मैंने access किया, इस तरह से, computer मेरा, अब मैं चाहता हूँ, mobile access करूँ यहां से, तो मैं इसे disconnect कर देता हूँ, sure, तो अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरे desktop के उपर से, म मैं यहाँ पर ID इंटर कर देता हूँ, 956-197-922, यह ID तो इंटर कर दे, लेकिन उसके पहले, remote control जो tab है, एक allow remote access to this device पर यह enable कर देना है, यह चोटा सा option, enable कर दीजे, तो यहाँ पर screen recording permissions को allow किजे, accessibility permissions में जाकर इस particular software को भी allow कर दीजे, enable control mode पर क्लिक किजे, जैसे आप यहाँ यहाँ पर enable कर लेते हो, उसके बाद यहाँ पर connect बटन पर click किजे, connect बटन पर click करते ही, यहाँ पर यह connect हो जाएगा, यह basically password भी पूछेगा, लेकिन मेरा same email IDC login ने तो password नहीं पूछ रहा है, मैं पहले बता रहा हूँ, और अभी आप देख सकते हैं, मेरा mobile यहाँ पर access हो र basically access कर सकता हो, let's move ahead and मैं यहाँ पर camera on कर देता हूँ, मैंने यहाँ पर camera on कर दिया है, अब देख सकते हैं, you can see guys, right, इस तरह से camera on भी हो चुका है, interesting, right, so अब आप इस तरह से remotely सारे options access कर सकते हैं, मतलब basically अपने पूरे Android phone को आप यहाँ से access कर सकते हैं, आपको WhatsApp access करना है, आप so basically यह बहुत ही simple होता है, आप एक Android phone, दुसरे Android phone से access कर सकते हैं, आप यहाँ पे दुसरा desktop access कर सकते हैं, आप desktop से mobile access करो, mobile से desktop access करो, सारी चीज़े आपे practically आपको मैंने दिखाई, तो यह software interesting लगा हो, इसकी features interesting लगे होंगे, मैंने आपको बताया, इसकी features क्या-क्या है, जो कि बाकि सारे software नहीं मिलते हैं, मैंन तो quality यहाँ पे बहुत अची तरह से आ रही है, file transfer हम कर सकते हैं, तो अगर आपको लगता है, remotely हमें बहुत ही काम काना पड़ता है, so link description में दिए, download कीजिए, अब रही बारी safe की, तो यहाँ पे safe and secure है, इनकी company का दावा है, कि यह हमने पू और password भी आप change कर सकते हो, जब चीह तब, तो यह बहुत secure application है, basically तो आप इसे use कर सकते हैं, दूसरा बहुत सरे लोगों का एक doubt रहते हैं, क्या remotely जो software available रहते हैं, उसको हमारे computer में install रहने देना ठीक है क्या, मैं आपको बता दू, remotely जो access software रहते हैं, वो basically हमारे काम के लिए, म और password रिनेम कर दो, जब आपको लगता है, तो इसे अगर आप properly use करते हो, तो safe है, अगर आप properly use नहीं करते हो, तो भई हर एक चीज़ unsafe ही होती है, तो properly use करना ज़रूरी होता है, so that's it guys, मिलते हैं next video के अंदर, तब तक के लिए अपना खायल रखो, वीडियो like, share करना ना लिंक description में application की जरूर चेक करना, बाई बाई